नमस्कार मेरे सभी प्यारे साथियों को, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ One liners uttarakhandltpartone अगर बात करें पार्ट वन से रिलेटेड यहाँ पे हैं तो 25 के आसपास यहाँ पे हमने One liners ले रखे हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, वीडियो बहुत ही जो है इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो स्टार्ट कर रहे हैं। पहले नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, एनसीईआरटी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई। कब हुई? 1 सितंबर 1961 को, ठीक है। स्थापना कब हुई इसकी एनसीईआरटी की? 1 सितंबर 1961 को हुई। एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो नेशनल, देखिए एनसीईआरटी यहाँ पे देखिए इसको NCERT, national council of educational research and training. National राष्ट्रीय है, ठीक है। एजुकेशनल का मतलब है शैक्षिक, ठीक, अनुसंधान रिसर्च, ठीक है, शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, काउंसिल का मतलब है परिषद। तो फुल फॉर्म क्या होगी इसकी? राष्ट्रीय, राष्ट्रीय जो बात करें शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, NCERT, national council of education research and educational research and training करके है। 1961 में इसकी स्थापना हुई है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेकंड नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, यूजीसी के बारे में पूछा जा रहा है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के क्षेत्रीय कार्यालयों की, ठीक है, कार्यालयों, कार्यालयों आपको पता है कैसे लिखा जाता है, थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है, टाइपिंग मिस्टेक है। तो कार्यालयों की जो संख्या है, क्षेत्रीय कार्यालयों की संख्या कितनी है, यूजीसी के जो क्षेत्रीय रीजनल जो ऑफिसेज हैं उनका पूछ, उनके बारे में पूछा जा रहा है, तो उनकी संख्या कितनी है? 6 है। अब इसमें 6 कौन-कौन से हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं हम। 6 हैं जिसमें पुणे है, ठीक है, क्या है पुणे। दूसरे नंबर का हमारे पास है भोपाल, पुणे, भोपाल, और बात करें कोलकाता, कोलकाता, ठीक, और इसके अलावा हैदराबाद, हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद, और नेक्स्ट अगर बात की जाए तो गुवाहाटी, और लास्ट है हमारे पास है क्या, बेंगलुरु, बेंगलुरु, ठीक है। तो पहले नंबर का पुणे हो गया, भोपाल हो गया, कोलकाता हो गया, हैदराबाद हो गया, गुवाहाटी हो गया और बेंगलुरु हो गया। ये छह जो हैं क्षेत्रीय कार्यालय हैं किसके, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की, ठीक है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। अब इसकी बात की जाए तो यूजीसी की स्थापना आपको पता है, जो यूजीसी है पहले इसको यानी कि अनुदान आयोग है, इसको पहले समिति के नाम से जाना जाता था और इसको उन्नीस सौ तिरपन में इसके बाद से इसको आयोग के नाम से जाना जाने लगा। उन्नीस सौ तिरपन में जो है ये इससे रिलेटेड एक्ट अगर बात करें, और 1956 में जो है इसको एक संवैधानिक दर्जा दिया गया, ठीक। इससे रिलेटेड ऑलरेडी हमने वीडियो बना के डिटेल में वहाँ पे सारे पॉइंट्स को कवर कर रखा है, तो आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें। अगला क्वेश्चन आपके सामने है जो कि एनसीटीई से संबंधित है। किससे रिलेटेड है? एनसीटीई, ठीक है, एनसीटीई है ये, ठीक। National council of teacher education, national council of teacher education, teacher education में शिक्षक, टीचर शिक्षक और एजुकेशन में शिक्षा, शिक्षक शिक्षा, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ पचानवे में हुई। मिड डे मील के साथ आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं। और एक्ट कब बना था? 1993 में बना था। एनसीटीई की बात चल रही है। अगला आपके पास क्वेश्चन है फोर्थ नंबर का, एनएसएफक्यू करके है, एनएसएफक्यू, और इसका फुल फॉर्म है नेशनल, एस में से है स्किल और एफ में से है फ्रेमवर्क और लास्ट में क्यू की बात की जाए तो क्वालिफिकेशन से, क्वालिफिकेशन से, ठीक है। तो ये हो गया नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क करके बोला जाता है इसको। इसको कब अपनाया गया? 27 दिसंबर 2013 को इसको अपनाया गया। और इसमें टोटल जो लेवल बताए गए हैं कितने लेवल्स बताए गए हैं? 10 लेवल्स इसमें बताए गए हैं, 10 लेवल्स बताए गए हैं। जो लास्ट इसमें जो हाईएस्ट लेवल है, सॉरी, जो इसमें 10 लेवल बताए गए हैं, जो हाईएस्ट लेवल है वो कौन, कौन सा है? रिसर्च। हाईएस्ट लेवल क्या किसको माना गया है? रिसर्च को माना गया है। और जो पहले से फोर्थ नंबर का जो इसमें लेवल है, वन टू फोर जो लेवल हैं वो किस पे आधारित हैं? वन टू फोर जो लेवल हैं वो स्कूल पे आधारित हैं, ठीक है। एक से लेकर चार तक के जो लेवल हैं स्कूल से रिलेटेड हैं। और टोटल टेन लेवल्स की बात की गई है। हाईएस्ट लेवल रिसर्च है और फुल फॉर्म हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। सत्ताईस दिसंबर 2013 में इसको नोटिफाई किया गया, यानी कि इसको अपनाया गया, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सर्व शिक्षा अभियान एस एस ए बोला जाता है जिसको एस एस ए, सर्व शिक्षा अभियान का ध्येय वाक्य क्या है? सभी के लिए शिक्षा, एजुकेशन फॉर ऑल। क्या बोला जाता है? Education for all, education for all, सभी के लिए शिक्षा, ठीक है, इसका ध्येय वाक्य है। और सर्व शिक्षा अभियान की बात की जाए तो इसका कार्यकाल पूछा जा रहा है और किसके कार्यकाल में इसको प्रारंभ किया गया ये पूछा जा रहा है। वर्ष 2000-2001 में इसको प्रारंभ किया गया, ठीक है। और उस टाइम किसके कार्यकाल में इसको शुरू किया गया तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में इसको शुरू किया गया था। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है रमसा से रिलेटेड है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है रमसा, ठीक है। शॉर्ट में अगर बात करें रमसा बोला जाता है कि अनुसार माध्यमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या होगा? एनसीएफ 2005 को रखा गया माध्यमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम। एनसीएफ का मतलब है national curriculum framework, national curriculum framework यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005। रमसा की, की शुरुआत पूछा जा रहा है। राष्ट्रीय माध्यमिक, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान की शुरुआत मार्च 2009 कब हुई? मार्च 2009। अब यहाँ पे सारी जितने भी हमने अभी तक पॉइंट हैं डिस्कस किए हैं उनको कवर कर लें। तो पहले नंबर का है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी क्या है? 1961, एनसीटीई की बात की जाए तो स्थापना की बात कर रहा हूँ मैं 1995, ठीक है, एक्ट तो 1993 है। और इसके अलावा यूजीसी संवैधानिक दर्जे की अगर बात की जाए 1956, ठीक। और इसके अलावा एनएसएफक्यू, एनएसएफक्यू की बात की जाए तो 2013, और राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान जो है आपको पता है ये 2009 यहाँ पे दिया है। और एसएसए की बात की जाए तो 2000 2001 करके, ठीक है, 2000 या 2001। ये इतने पॉइंट अभी तक हमने डिस्कस कर लिए हैं, इनको आप नोट डाउन कर सकते हैं कहीं पर ताकि बार बार इनका रिवीजन करें। और डेफिनेटली यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा इनकी स्थापना से रिलेटेड, किस चरण में रचनात्मक चिंतन का विकास होता है। अब पूछा जा रहा है कौन से स्टेप में जो है क्रिएटिव थिंकिंग का विकास होता है, ठीक है, तो बाल्यावस्था में होता है। किसमें होता है? बाल्यावस्था में होता है। क्वेश्चन नंबर टेंथ आपके सामने है, भारत में सर्व, सर्व शिक्षा अभियान किस संवैधानिक संशोधन, ठीक है, कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल जो है अमेंडमेंट, ठीक है, के तहत किया गया था? छियासीवां संविधान संशोधन है, छियासीवां संविधान संशोधन के तहत सर्व शिक्षा अभियान को शामिल किया गया, ठीक है। इलेवेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है समग्र शिक्षा अभियान, समग्र शिक्षा अभि-, अभियान की शुरुआत कब हुई? 2018 में। समग्र शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई ये पूछा जा रहा है तो 2018, याद रखिएगा इसको। समग्र ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो है किस शिक्षा नीति के तहत लॉन्च किया गया था? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी के तहत इसको जो है लॉन्च किया गया। किसको? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। और कौन से स्तर के लिए ही आप बताएंगे, ठीक है। भारत के केंद्रीय जो है विद्यालय की स्थापना कब हुई? केंद्रीय विद्यालय यानी कि केवी की स्थापना कब हुई? 15 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को। इकसठ में आपको पता है एनसीईआरटी, ठीक है, एनसीईआरटी जो है इकसठ में, और तिरसठ में जो है केवी, ये याद रखना है ऐसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अनुसार छह से चौदह, छह से चौदह जो कि जो अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा है, ठीक है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात की जा रही है। छः से चौदह जो एज ग्रुप के बच्चों के लिए है, आपको पता है, तो एक से लेके आठवीं तक का, ठीक है, कि वर्ष, वर्ष के बालकों की शिक्षा का मौलिक अधिकार है। तो मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद के तहत है, कहने का मतलब है आर्टिकल 21 ए है। इस चीज को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 15 क्या कहता है, महिला समाख्या कार्यक्रम, महिला समाख्या कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ। महिला समाख्या कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ? 1989 में हुआ, 1989 में हुआ। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के अध्यक्ष की बात की जाती है नेशनल नॉलेज जो है कमीशन, ठीक है, नेशनल नॉलेज एन के सी नॉलेज कमीशन के अध्यक्ष कौन थे? सैम पित्रोदा।
मुदालियर आयोग की स्थापना पूछी जा रही है तो 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को, जिसको माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। ये मुदालियर आयोग लक्ष्मण, डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर जी के नाम पे है, तो इसको माध्यमिक शिक्षा अभियान, माध्यमिक सॉरी माध्यमिक जो है शिक्षा आयोग के नाम से जाना जाता है, माध्यमिक शिक्षा आयोग की, ठीक है, अभियान नहीं, वो तो राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान रमसा हो जाएगा, ठीक। ये माध्यमिक शिक्षा आयोग, ठीक, मुदालियर आयोग के नाम से जाना जाता है, तेईस सितंबर उन्नीस सौ बावन। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन हुआ था तो 13 जून 2005 को हुआ था राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन। और उस टाइम पे अगर बात की जाए तो भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह ने किया था। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन जो है 13 जून 2005, 13 जून 2005 को आपको याद रखना है, और तत्कालीन जो उस समय की प्रधानमंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के द्वारा किया गया था। किसके अनुसार कक्षा एक से दसवीं, एक से दसवीं तक गणित की शिक्षा को अनिवार्य किया जाना चाहिए? तो कौन सा आयोग था जिसने कहा कि एक से लेके कक्षा दस तक जो है गणित को अनिवार्य कर दिया जाना चाहिए? ये उन्नीस सौ अड़सठ में कोठारी आयोग ने कहा था, ठीक है। कोठारी आयोग यानी कि 1964 आपको पता है, तो उसने उन्नीस सौ अड़सठ में ही ये कहा था, ठीक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी हमारे पास है, किसके द्वारा शिक्षा को एक सामान्य संरचना के रूप में ten plus two plus three की सिफारिश की जाती है? तो जो ten plus two plus three जो चल रहा था ये किसकी सिफारिश थी, ठीक है, तो ये कोठारी आयोग की थी। कोठारी आयोग जिस, जिसके अध्यक्ष कौन थे? दौलत सिंह कोठारी जी। कोठारी आयोग को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है, आप जरूर इनका आंसर दीजिएगा। दिव्यांग व्यक्तियों का अधिकार जो है अधिनियम भारत में कब से प्रभावी हुआ? दिव्यांग यानी कि विकलांग जिसको पहले बोला जाता था, दिव्यांग व्यक्तियों का अधिकार अधिनियम भारत में कब से स्टार्ट हुआ? तीस दिसंबर 2016 से। एस सी ई आर टी, जैसे N C E R T national level पे होता है, S C E R T state level पे। State council of educational research and training यानी कि इसकी स्थापना कब हुई? 1970 में, 1970 में। नेक्स्ट है N C F, N C F national curriculum framework, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार एक शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए? सुविधादाता की, फैसिलिटेटर, फैसिलिटी देगा वो, फैसिलिटेटर किसके रूप में? एक फैसिलिटेटर के रूप में इसने बता रखा है एनसीएफ 2000 जो है 5 ने टीचर का रोल जो है, जहां कहीं जरूरी हो वहां पर फैसिलिटेट करेगा सुविधादाता के रूप में। एरिक क्या है? एरिक किससे संबंधित है? एरिक जो है एनसीईआरटी से संबंधित है।
लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है 25 नंबर का है, एनसीटीई का प्रमुख कौन होता है? एनसीटीई जो national council of teacher education है, इसका प्रमुख कौन होता है? अध्यक्ष होता है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम जो है 1993 के तहत स्थापित एक वैधानिक निकाय है। तो ये 25 वन लाइनर्स थे। कैसी लगी आपको वीडियो जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। बहुत सारे साथी जो है पार्ट वन से रिलेटेड जो है नोट्स के बारे में पूछ रहे हैं, तो नंबर हमने ऑलरेडी शेयर किया था आप लोगों के साथ nine five four eight seven zero eight two six five. तो इसमें हमने बताया था आपको एक नाम मात्र जो है टाइपिंग चार्ज हमने उस पर बताया हुआ था, उसके अलावा अन्य कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिए जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हों तो आप मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पे। आप इजीली जो है जितनी भी अभी तक हमने टॉपिक्स कवर कर रखे हैं यहाँ पे, तो वो सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो इस बारे में पहले आप चेक कर लें, बहुत से साथी फिर बाद में पूछते हैं, इतना टाइम नहीं है उनके बारे में कौन-कौन से टॉपिक हमने कवर करा रखे हैं। जो भी टॉपिक यहाँ पे कवर कराए गए हैं पार्ट वन से रिलेटेड सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ठीक। Thank you, thank you so much.